फतेह पुर्सीक्री का इतिहास? तो गाईस हम बताएंगे आप सबको पूरा इतिहास तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर दो और विडियो को लाइक और शेर करना न भूलें फतेह पुर्सीक्री उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में एक शहर है यहागरा से 40 किलोमीटर दूर पश्चिम दिशा में स्थित है समराट अकबर ने 1571 में मुगल सामराज्ज की राजधानी के रूप में इस शहर की स्थापना की थी यह 1571 से 1585 तक अकबर की राजधानी रही लेकिन पंजाब में अभियान के कारण अकबर ने इसे 16-110 में पूरी तरह छोड़ दिया हतेह पुर्सीक्री में कई प्राचीन धरोहर और अकबर के द्वारा बनवाए गए कई किले हैं जो आज भी उसी अवस्था में मौजूद है इस शहर का अपना एक इतिहास है यही कारण है कि लोग मुगल कालीन किलो दरगाहों और अन्यस्थलों को देखने के लिए दूर दूर से आते हैं हतेह पुर्सीक्री में भारी संख्या में पर्यटकों के आने के कारण यहां के लोगों को काफी रोजगार मिला है यदि आप फतेहपुर्सीक्री के बारे में और विस्तार से जानना चाहते है तो इस लेख को पूरा जरूर पढ़े फतेहपुर्सीक्री का नाम कैसे पढ़ा यहां सीक्री नाम के गाव पहले से ही मौजूद था जिसके नाम पल्स शहर का नाम खतेहपूर सीक्री पड़ा। इस गाव पर पहले से ही किसी का कबजा था। भारतियपूर आतत्व सर्वेक्षन, SI, की 1999-2000 की खुदाई से पता। चला है कि अकबर ने अपनी राजधानी बनाने से पहले यहां एक बस्ती, मंदर और वानिज्ज तक निर्मान शुरू कराया था जिसने जहंगीर के जनम की भविष्ठवानी की थी। जहंगीर के दूसरे जनम दिन के बाद उस ने यहां एक चारदीवारी और शाही महल का निर्मान शुरू किया। 1570 में अकबर के विज़ए- गुजरात अभियान के बाद शहर को सेस अफ हेस्टिंग्स ने सीकरी में समार्कों की मरम्मत का अदेश दिया था, हतेह पर सीकरी का इतिहास, माना जाता है कि सोलहुइन शताब्दी में जब बाबर ने राना सांगा को एक युद्ध में हराया था, उसी दौरान उसने सीकरी नामक गाव को पहली बार देखा था, इस जगह से बाबर को बहुत प्यार था, बाबर ने इस गाव को शुकरी शुकरिया की उपाधी दी और इसके प्रतिया भार प्रकट किया था, एनेट बेवरिज ने बाबर नामा के अपने अनुवाद में लिखा है कि बाबर सीकरी को शुकरी पढ़ने के लिए कहता था, बाबर ने सीकरी के बाहरी इलाके में Garden of Victory नामक एकबांग का निर्मान कराया था। बगीचे में उसने एक अश्टकोनिय मंदप बनवाया था जिसमें वह विश्राम और लेखन का कारे करता था। पासकी जील के केंदर में उसने एक बड़ा मंच बनाया। हिरन मिनार से लगभग एक किलोमेटर दूर एक चटान के स्कोप के आधार पर एक बावली मौजूद है। इसके बाद अकबर ने फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाने के बाद कई समारकों का निर्मान कराया था। अकबर ने फतेहपुर सीकरी क्यों छोड़ा? अकबर ने 1610 में फतेहपुर सीकरी को पूरी तरह से छोड़ दिया गया था। उसने फतेहपुर सीकरी को राजधानी बनाने के बाद यहां अपने तरीके से इमारतों का निर्नान कराया। यहां के सभी समारक और मस्जिद स्था पत्य शैली में निर्मित हैं। आईएं जानते हैं कि फतेहपुर सीकरी में घूमने लायक कौन-कौन सी जगहें हैं। अनूप तलाव फतेहपुर सीकरी में घूमने की जगह। यह तलाव बेहद खुबसूरत हैं और इसके बीचो बीच एक प्लाटफर्म बना हुआ है जिसका इस्तिमाल गायन प्रतियोगिताओं के लिए किया जाता था। हतेहपुर सीकरी में घूमने की जगह पंच महल। हर्मों पर चर्चा करता था। बुलंद दर्वाजा फतेहपुर सीकरी यह 1601 में गुजरात विजय के उपलक्ष अकबर द्वारा बनवाया गया था। गुलंद दर्वाजा के केंडरिय भाग में लगा एक शिलालेक अकबर के धार में खुलेपन का वर्नन करता है। सबसे उचे प्रवेश द्वार को बनाने में लगभग 12 साल लगे थे। हतेहपुर सीकरी में देखने लायक जामा मस्जिद। जामा मस्जिद का अर्थ होता है मंडली की मस्जिद। यह संभवता परिसर में बनने वाली पहली इमारतों में से एक थी। हतेहपुर सीकरी में गूमने की जगा सलीम चिष्टी का मकबरा। यह मकबरा सफेद संगमर्मर से बनाया गया है जो सलीम चिष्टी को समर्पित है। यह जामा मस्जिद के साहन साहन आंगन के भीतर है। एक केंद्री अचौकोर कक्ष के चारो औरे सेकल मंजिला का निर्मान किया गया है। जिसके भीतर संथ की कब्र है। फतेहपुर सीक्री कैसे जाएं। चूनकि यह शहर आगरा से बिलकुल नजदीक है इसलिए आगरा जाने वाले परे तक फतेहपुर सीक्री जाना नहीं भूलते हैं। इस शहर में यातायात के हर मौजूद है। आइए जानते हैं फतेहपुर सीक्री कैसे जाएं। और अच्छी तरह से जुडा हुआ है ज्यादा तर प्रमुक एरलाइन्स जैसे इंडिगो एरलाइन्स, एर इंडिया, जेट एर्वेज, इंडियन एरलाइन्स, गो एर, एर इन्डिया एक्सिट्रेस और एरेशिया की आग्रा के लिए नियमित उडाने हैं हवाई अड़े के बाहर से टैक्सी लेकर आप मामूली शुल्ग पर फतेहपूर सीक्री पहुंच सकते हैं बस द्वारा फतेहपूर सीक्री कैसे पहुँचें फतेहपूर सीक्री आगरा से 37 किलोमीटर और दिल्वी से 210 किलोमीटर दूर है यहां के लिए नौइडा और अन्य राज्यो जैसे उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम UPSRTC द्वारा संचालित नियमित बसे चलती है इसके अलावा आप दीलक्स और वोल्वो बसों से भी फतेहपूर सीक्री पहुँच सकते हैं यहां परिवहन का सबसे किफायती तरीका है और एक अच्छे सड़क नेटवर्क के कारण यहां की यात्रा काफी आरामदायक भी है अगर आप खुद ड्राइव करके फतेहपूर सीक्री जाना चाते हैं तो आप दिल्ली से नए यमुना एक्स्प्रेस्वे के माध्यम से जा सकते हैं ट्रेन से फतेहपूर सीक्री कैसे पहुचे? आगरा कैंट फतेहपूर सीक्री का निकट्टम रेलवे स्टेशन है जो आगरा में स्थित है यह शहर से लगभग 40 किलोमीटर दूर है फतेहपूर सीक्री स्टेशन आगरा कैंट से पहले आता है और ट्रेने कई भारतिया शहरों से ट्रेने गुजरती है पंजाब मेल, करनाटक एक्स्प्रेस और जेलम एक्स्प्रेस जैसी कई सुपरफास्ट और रूटीन ट्रेने स्टेशन से प्रतिदिन चलती है आप स्टेशन के बाहर से बस और नीजी टाक्सी लेकर शहर पहुँच सकते है फतेहपूर सीक्री में कहां रुके? हम सभी जानते हैं कि फतेपूर सीक्री एतिहासिक कारणों से बहुत प्रसिद्ध है यहां वर्शभर परियतक आते हैं इसलिए यहां परियतकों के रुखने के लिए बहतर सुविधाएं उपलब्ध है अगर आप फतेपुर सीकरी घूमने जाने की प्लानिंग कर रही हैं, तो घर बैठे ही अपने ठहने के लिए होटलों की प्री बुकिंग करा सकते हैं यहां आप होटल व्रिंदावन, गोबर्धन तूरिस्ट कॉंपलेक्स, माया शाम, मंगलम पैलेस, साई ध्यान, ब्लू हिवेन, ग्रेस रेजिडिन्सी जैसे होटलों में रुख सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे की प्रतेक होटल में ठहरने का शुल्क अलग-अलग है यहां लग्जरी होटल भी हैं, जहां आप अपनी सुविधा और बजट के अनुसार ठहर सकते हैं थैंस फॉर वाचन प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेर करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में